उसी के अनुसार काम करेंगे।
देखिए, नरेश अग्रवाल के बेटे हैं ये नितिन अग्रवाल। एक कहावत चलती है हरदोई में कि नरेश जिधर सत्ता उधर।
हम्म। जी।
तो नरेश अग्रवाल बहुत पहले भांप लेते थे कि सरकार किसकी आने वाली है, और आज देखिए उनके बेटे हैं, तीन बार वो चुनाव जीत चुके हैं, चौथी बार वो पहले मंत्री भी रहे नितिन अग्रवाल। नितिन अग्रवाल एक बार लघु उद्योग मंत्री रह चुके हैं उत्तर प्रदेश में। पिछली बार बीजेपी के समय में ये विधानसभा के उपाध्यक्ष थे। अब वो फिर से चुनाव जीते तो स्वाभाविक है कि वो मंत्री पद के दावेदार होंगे। मंत्री बनना हर कोई विधायक चाहता है, लेकिन चूंकि नरेश अग्रवाल राज्यसभा के मेंबर थे, फिर बीजेपी में आए, बीजेपी ने उनको सम्मान नहीं दे पाई, उनके बेटे को बाद में सम्मान दिया, अब वो फिर जीते हैं तो इस बार उनकी दावेदारी ज़्यादा होगी। मैं बात कर रहा था ब्रजेश पाठक की, जो लखनऊ कैंट से जीते हैं।
हम्म।
ब्रजेश पाठक एक ऐसे नेता के तौर पर उभरे हैं जो सर्वसुलभ हैं, जो आसानी से लोगों के लिए उपलब्ध रहते हैं, उनके काम आते हैं, जनता उनको अपने काफ़ी नज़दीक पा रही है। जहां से वो चुनाव लड़े जीते, दो बार वो सांसद रहे, दूसरी बार वो विधायक हो गए हैं। आप राजेश्वर सिंह एक बहुत चर्चित नाम आए। राजेश्वर सिंह ब्यूरोक्रेसी से आए थे, आईपीएस अफसर थे, ईडी के अधिकारी थे, लेकिन उन्होंने जिस विनम्रता से चुनाव लड़ा, राजेश्वर सिंह ने सियासत में एक विनम्र पहचान बनाई, वो कामयाब रहे, बहुत बम्पर वोटों से वो जीते लखनऊ में। लखनऊ में अगर कहा जाए तो सबसे बड़ी जीत राजेश्वर सिंह की है। आप अफसरों से ऐसी उम्मीद कम करते हैं कि वो इतना झुककर राजनीति करते होंगे, लेकिन राजेश्वर सिंह ने जनता जनार्दन के बीच जाकर नेताओं को भी पीछे कर दिया। उन्होंने विनम्रता से चुनाव लड़ा, पैर छूकर चुनाव लड़ा, हाथ जोड़कर चुनाव लड़ा और जीते। और बीजेपी की इस तरह की आंधी में नहीं दिख रही थी कि बीजेपी जीत जाएगी, उस सफाया कर देगी।
जी।
राजेश्वर सिंह को बड़ी कड़ी टक्कर भी मिली।
हम्म।
उनके सामने अभिषेक मिश्रा थे, वो अनुभवी नेता रहे, मंत्री रहे हैं, दो दो चुनाव लड़े हुए थे, और ये एक ब्राह्मण की सीट मानी जाती थी, बाहुल्य सीट थी, जिस पर राजेश्वर सिंह को लड़ना था। अब वहां पर आप देखिए स्वाति सिंह का टिकट कटा था, एक डर था कि शायद कुछ नाराजगी हो जाए, उसको भी राजेश्वर सिंह ने पार पाया।
जी।
तो एक अफसर जिसके सामने इतनी सारी चुनौतियां हों और वो इतनी बहादुरी से और इतनी बम्पर वोट से जीते, तो स्वाभाविक है कि उसकी भी तारीफ होगी, उसके पार्टी की भी तारीफ।